बाई जादा अंदर मतले आना मा कसले डर लगा रहा वाय जादा अंदर मतले आना ना आ सकते हैं उसका एक्जामपल क्यों मुझे यहाँ पे एक बहुत बड़ी हड़ी मिली है तो I'm for sure कि यहाँकि बड़े जानवर की हड़ी है और किसी बड़े खाया रहा है तो यहां पर रुपना सेफ नहीं है कि तीनों लोग खड़ो जाओ एक एक करके तीनों लोग अपना नाम बताओ कि हर हर महादेव हर हर महादेव कि यह लगा रहा हरे मत लोग्र शापक तीनों झाल झाल हमारा ओफिशली मीटप नहीं हुआ था गुड मॉरिंग दोस्तों कैसे हो आप लोग मैं अभी हूँ लखनू बहराइच रोड पे और मैं जा रहा हूँ घागरा घाट अभी तक जो अभी मैं हूँ एक आम के बगीचे में जो की रामनगर से आठ किलोमेटर पहले पड़ता है और दिन सूरज सामने उग गया था तो आई थोट कि आप लोगों से बात कर लिया जाए इससे पहले कि मैं डेस्टिनेशन पर पहुंचूँ मैं आशा करता हूँ आप लोग मस्त होंगे आपको त्रूआउट दी जर्नी आप इंजोई कीजे इस मतलब अभी तक का मतलब मेर मौनिंग राइड का सबसे बेस्ट व्यू रहा है इस वाले राइड का अमेजिंग टाइमिंग्स थी सूरज सूपता हुआ मिला ग्री आसपास एक नंबर है और मैंगो ट्रीज और ये एरिया सेफ नहीं है बिकॉज आसपास कोई गाहों नहीं है और जानवर यहां पर आ सक और किसी बड़े जानवर ने ही इसको खाया है तो यहां पर रुपना सेफ नहीं है यहां पर रुपना बिलकुल भी सेफ नहीं है यहां फटा फटनिकलिये भाया यहां कोई है भाया एक आम तोड रहा हूं आपके बगीचे से यह आम देख ञाएं मुझे तो यही वह प्लेस है दोस्तों जहां मैं आप लोगों को दिखाना चाहता था दिस इस खागरा घाट और यह कि स्कॉर्पी वाले भाई आ रखे हैं हाँ पर बहुत आफ रोड़िंग हो गई वाउ मैं ब्यूटिफुल मैं ब्यूटिफुल मैं अभी हूँ मेरे सामने उगता हुआ सूरज आप देख सकते हैं और एक तरफ है रेलवे पुल और एक तरफ है नेशनल हाइवे इंडियन रोड का ब्रेज मैं अभी हूँ घागरा नदी घागरा नदी यू कन से जो भी लोग गोरकपूर ट्रावल करते होंगे फ्रम लखनू टू गोरकपूर गोंडा के आसपास एक पुल परता है जो की दो से डाइब मिनिट लगता है एक ट्रेन को पार करने में ये वही पुल है जहां से वो रेलवे ट्राक होके जो रेलवे होके गुजरती है यह है आई गैस हमसफर दिल्ली हमसफर कैन भी यह कोई आम नदी नहीं है दोस्तों दिस इस घागरा रिवर यह चोटी मोटी नदी नहीं है यह हिमाल हिमालय से डारेक्ट नॉर्द रीजिन से बहते हुए तिबद के साइट से बहती हुए आती है और अपना मोस्टली नॉर्दन साइट से होते हुए यहां से गुंडा से होते हुए सीधे और नेपाल को निकल जाती है निकलते हैं फट फट लवली मैं लवली बट यह रेत पर कैसे गूबेगी वेरी बाइक थोड़ा एक्स्ट्रा पाउर देना पड़ रहा है बाइक को यहां के लि इतना इतना इसको आख बंद करके क्रॉस करेगी मेरी बाइक इतना इतना इसको कुछ समझ में नहीं हाता है कि अब यह रिवर क्रॉस करते हैं तिल कंजोर है धीरे चलें घागरा नदी तो है क्या जिला पंचाइद भाराइच यह बहराइच में पड़ता भी है प्राइब करते हैं अगर बोटिंग के लिए मिल जाए तो मजा जाएगा पुल बना देते हैं हड़ा बकरी वच्चे के इंद्रिये जल आयोग है के यह बोटिंगव टको तो थाभीया कोई नौल गूमाता कोई कहाँ-कहाँ घुमाओगे है दीन जीन यहां Develop तुम देखोगे और हेलमेट वलमेट कोई दिक्कत तो नहीं आपए यहाँ खड़ी है बाइक यह व्यू सही है यहाँ से मैं आराम से जा सकता हूं यह रखा गया है पानी के मेजरमेंट के लिए कि पानी का वाटर लेवल यहां तक पानी आ जाता है उप पत्थर तक पानी जा लकड़ी वाले में यह वाला किसका है अच्छा सरकारी है सरकारी ना चलाने वाला नहीं है कोई अच्छु टिप यह भाई ले आया पत्वार है अब हम लोग जा रहे हैं बोटिंग करने के लिए पानी रात में पढ़ा है पहले कितना था बहुत कम रहा आगे था क्या बाद भूट फेलना जाता है हां उम्हा तक जूर रहा है पार कल रात इतना पानी कहां से आगया अभी अचानक से रात भर में अच्छा यह आ गई मेरी बोट थैंक्यू यार थैंक्यू अब रस्टी स गीला कर दिये तो अब मैं इस पर बैट रहा हूँ जै गंगे मैं यहां बैट जाओ ठीक है यहां पर रुक जाओ ठीक है चलो भाई या भाई पानी लीकेज न तो नहीं हो रहा न इसमें ठीक है फिछ तो अभी बोटिंग कर रहा हूं घागरा नदी में भाई-लोग भाई मेरा विलिया यह कहरा हूं मैं आपको गुमा देता हूँ आप कुछ मुझे दे देना खर्चा पानी के लिए डेफिनेटली मैं दूंगा अरे यह पीछे मा कजम डर ला रहा बिडू भाई जाता कहरें तू यही यही में को गुमा दे ठीक है मेरे लिए का भी एचा अंदर मतले हैं एक आर्टिफिशल ब क्योंकि यहां पर अगर कुछ हुआ सुविंग तो आती है मैं तो हेलमेट फेकूंगा पूस पर अखूच जाओंगा है ना भई है कह रहा है मतला भे सभी है कब से तुम लोग चला रहे हो यह सब बच्पन से लोग आते हैं तर गूमने के लिए हैं नाइस अधा अधा अध दीरे दीरे कॉंफिडेंस बढ रहा है और लिट औरे वाइया मुझे सेंटर में ही रहना है और अधा कर दोस्तों हमारी हमारा सफर यह आना यह बोट पर गूमने है गूमने काओ नाक साफ करो पहले तुम तुम हागत रहे वहाँ पर कोन हागत रहे वहाँ पर अच्छा हगर है सब अभी यह सब बलाई इसको फसा के रखा जाता है नाओ को यहाँ पर अब मुझे उतरना पुड़ेगा यहां से थेंक्यू भाई भाई ठीक है ना फिर चलो फिर भी आपका नाम फिर से होता ना प्रेम यहीं रहते हो भाई बहुत थेंक्यू भाई फिर से दुबारा होंगा तो मिलोगा इधर ही थेंक्यू भाई चलो क्या पैसे नहीं देते हैं हम खाओगे कुछ है इधर दुकान है चलो दुकान पर खिलाते पैसा नहीं देंगे हैं क्या खाओगे अ यहां पहले इने ना एक जमान से और एक एक बहो नाम बताओ तुमार jewel है तुमारा नाम हेता है तुमारा है अह एуса संजय तुम्हारा नाम हां दुरूप तो दुरूप उमेश संजय बहुत बढ़ी है क्या खाओगे तुम लोग चीज चालो किला आता है थांक्यू भाई चलते हैं तेरे बोटिंग का हो गया सफर ही पर कंप्लीट थोड़ी दिर बाईक खड़ी रही सारे बटन प्रेस करके बच्चों ने चेक कर दिया सब कुछ आज तुड़ी इस लखिएस डे मैं यह है आपका कानपूर अलिगर कानपूर गोरकपूर क्या है बाई कौन सी ट्रेन है यह बतिंगा इतना तो पता है कि अपर गोरक धाम थी अपनी एक डावे पर चाय पीते हैं यहां पर अंदन निकलता है यह यह टिक ठाक लग रहा है पंजाब के लोग रूपके पड़े हैं तर चाय चाय बस चाय कोड़े गरम है अलू अलू अले दो लेते हो दो अलू पर आई गागरा रिवर की चाय थांक्यू भाईया जिदर यही नदी वाला पानी चलेगा इससे पर और कुछ नहीं हो सकता हूँ क्याप आप मफ बचा हूँ स्टप बेशन के परोड़ें अमेजिंग टेस्टाइब कि बहुत बंदें़ जोएची कि अधिया आ, आ आ अधियो ने पेड़ा लिजाते है, कॉंछा पेड़ा लिजा? यह कॉंसा पेड़ा यह? पेड़ा कि यह डाजेशन भी है और स्वाद भी है कितने कहाई यह हिंग पेडा 130 रुपए ओनलाइन लेते हैं ने यह यह लेते हैं कि यह रती हैं फिरह को और स पाल्स लेड़ बनाद यह लेटें ने प्न घगर को देदें पर ने जा स्वाद काहई। कि अजर avons श्वाद प्रप्राबें पैले काहई बनना उत से ख About झाल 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 आज पर से बाई का वाश करने पड़ेगी आज पर से बाई का वाश करने पड़ेगी इतना ही मिलते हैं आप लोगों सब्सक्राइब वीडियो में उससे पहले आज की अचीवमेंट अमेजिंग राई इक वाश की अचीवमेंट ये जो मैंगों जो तोड़के लाया हूं महागे बगी प्लीस दूब्सक्राइब विडियो प्रकाइब वीडियो अच्छाइब अच्छाइब वीडियो एक वाश की अच्छाइब वाश्य प्रकाइब विडियो मेंगी जैहेंट